एक देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं चलेंगे ये शब थे शामाप्रसाद मुखरजी के जब आर्टिकल 370 एड हुआ था जिसमें जमुएन कश्मीर को स्पेशल आटॉनमी प्रोवाइट करें गई थी शामाप्रसाद मुखरजी शुरू से ही आर्टिकल 370 के फेवर में नहीं थे किको उनका माना था कि जैसे भारत के और राज हैं जहां पे भारत का पूरा समविधान अप्लाई होता है उसी तरह से जमुएन कश्मीर को भी होना चाहिए और जब जमुएन कश्मीर इंडिया में मर्ज हुआ विद आर्टिकल 370 तब शामाप्रसाद मुखरजी ने नारा दिया था एक देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं चलेंगे जब आर्टिकल 370 के साथ कश्मीर का मर्जर हुआ तब वहाँ एक ओफिशल पर्मिट सिस्टम था जिसके बिना कोई भी जमुएन कश्मीर में इंटर नहीं कर सकता था तो इसी के विरोध में और एक नैशनल अवेरनस जगाने के लिए शमाप्रसाद मुखरजी 11 मई 1953 को जमुएन कश्मीर में इंटर करते हैं विदाउट एनी पर्मिट और तभी उन्हें अरेस्ट करके कस्टेडी में दाल दिया जाता है बट इस प्रोटेस्ट से ओफिशल पर्मिट वाला सिस्टम जमुएन कश्मीर से खत्म कर दिया जाता है और इसके तुरन बाद ही उनकी डेथ हो जाती है 23 जून 1953 को हाट अटैक से